बृहस्पति को धनु राशि में पाप ग्रहों शुक्र, सूर्य और बुध के साथ रखने से क्या संभावित प्रभाव हो सकते हैं? jyotish के प्रति उत्साही लोगों स्वागत है। आज हम बृहस्पति को धनु राशि में पाप ग्रहों शुक्र, सूर्य और बुध के साथ रखने से होने वाले दिलचस्प प्रभावों के बारे में जानेंगे। बृहस्पति, जो कि महान शुभ ग्रह है, धनु राशि में अपने घर जैसा महसूस करता है, बुद्धि, आशावाद और आध्यात्मिक विकास को बढ़ाता है। हालांकि जब पाप ग्रहों के साथ जोड़ा जाता है तो गतिशीलता बदल जाती है। पाप शुक्र के साथ रिश्तों में उथल पुथल का सामना करना पड़ सकता है। शुक्र का प्रभाव अतिभोग, प्रेम में संघर्ष और वित्तीय चुनौतियों को ला सकता है, जिससे बृहस्पति के सामंजस्यपूर्ण वाइब्स में बाधा आ सकती है। जब सूर्य अपने पाप पहलू में मिश्रण में शामिल होता है तो अहंकार, संघर्ष और अधिकार संबंधी मुद्दे उत्पन्न हो सकते हैं। यह व्यक्तिगत इच्छाओं और नैतिक मूल्यों के बीच संघर्ष का कारण बन सकता है, जिससे आंतरिक संघर्ष हो सकता है। अंत में पाप बुध संचार और बुद्धि को खराब कर सकता है। गलतफहमी, खराब निर्णय लेने की क्षमता और घबराहट की ऊर्जा बृहस्पति के व्यापक ज्ञान को प्रभावित कर सकती है। इन चुनौतियों के बावजूद बृहस्पति की अंतर्निहित सकारात्मकता अभी भी चमक सकती है, जो हमें प्रतिकूल परिस्थितियों के बीच उच्च समझ और विकास की तलाश करने के लिए प्रोत्साहित करती है। इन ब्रह्मांडीय पाठों को अपनाएं और जागरूकता के साथ आगे बढ़ें। jyotish से जुड़ी और जानकारी के लिए कृपया लाइक करें और सब्सक्राइब करें।